हिमालय से भी जिद्दी है वो, तभी तो सरहद पर अड़ा है। वो भारत मां का फौजी है, तभी तो मौत के बाद भी सीना ताने खड़ा है। आज इस वीडियो में मैं एक ऐसे इंडियन सोल्जर के बारे में बताने जा रहा हूं जिसे मौत भी अपने देश की सेवा करने से ना रोक पाई और शहीद होने के बाद भी 38 साल तक वो सरहद पे अपनी ड्यूटी निभाता रहा। इसके पहले की वीडियो में मैंने rifleman jaswant singh के बारे में बताया था कि कैसे एक अकेले इंडियन सोल्जर ने 300 चीनी सिपाहियों को मौत के घाट उतार दिया और आज इस वीडियो में हम शहीद हरभजन सिंह के बारे में बताने जा रहे हैं। हाँ, मुझे पता है 90% लोग इस बात पर बिल्कुल बिलीव नहीं करेंगे क्योंकि मुझे भी इस बात पर यकीन नहीं था, लेकिन काफ़ी रिसोर्सेज पर रिसर्च करने के बाद मुझे ये पता चला कि इंडियन गवर्नमेंट ने उन्हें उनकी मौत के 38 साल बाद 2006 में उन्हें सेना के अधिकारी तौर पर रिटायर किया। ये बात बहुत चौंकाने वाली है कि जो सोल्जर सन 1968 में नाथुला, जो कि सिक्किम के बॉर्डर के पास का एरिया है, एक बर्फ के ग्लेशियर के फिसल जाने से वो शहीद हो गए, तब भी इंडियन गवर्नमेंट ने 38 साल तक उन्हें एक लाइव सोल्जर की तरह ट्रीट किया। हर सोल्जर की तरह हरभजन सिंह को भी टाइम टू टाइम प्रमोट किया जाता था और हर साल 11 सितंबर से 1 से 2 महीने की छुट्टी भी दी जाती थी। और इतना ही नहीं, उनके लिए ट्रेन की सीट भी बुक की जाती थी जो कि खाली रहती थी और उनके सामान के साथ 3 सोल्जर उनके साथ गांव जाते थे। इस कहानी की शुरुआत होती है 1966 से, जब हरभजन सिंह 20 साल की छोटी सी उम्र में ही आर्मी को ज्वाइन कर लेते हैं और ट्रेनिंग खत्म होने के बाद 1967 में उनकी पोस्टिंग सिक्किम के बॉर्डर पर कर दी जाती है, जहां पर वो अपनी ड्यूटी पूरे जोश के साथ कर रहे थे। मैं आपको बता दूं, इस बॉर्डर पर -5 से -10 डिग्री तक खून जमा देने वाली ठंड पड़ती है, लेकिन हमारे देश के वीर फौजी वहां पर भी अपने भारत माता की हिफाजत करने के लिए डटे रहते हैं। तो एक दिन हरभजन सिंह राउंड पर निकलते हैं तो बर्फ का ग्लेशियर फिसल जाता है और वो नदी में जा गिरते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है, जिसकी खबर अभी तक किसी को भी नहीं थी। काफी दिनों तक उन्हें ना देखने पर बाकी सोल्जर्स ने उन्हें बहुत ढूंढने की कोशिश की, लेकिन उनका कोई पता नहीं चला। तो सबको लगा कि वो अपनी ड्यूटी छोड़कर भाग गए हैं और इंडियन आर्मी ने उन्हें भगौड़ा घोषित कर दिया। लेकिन कुछ दिनों बाद हरभजन सिंह अपने किसी दोस्त के सपने में आकर ये बताते हैं कि उनकी डेड बॉडी कहाँ पर है और जब उस जगह पर सर्च किया गया तो उनकी बॉडी एज it is उसी प्लेस पर मिली।
अब आर्मी को ये बात समझ आ चुकी थी कि उन्होंने हरभजन सिंह को भगोड़ा घोषित करके बहुत बड़ी गलती की है और इस गलती को सुधारते हुए उन्होंने हरभजन सिंह को पूरे सम्मान के साथ तिरंगे में लिपटाकर उन्हें अंतिम विदाई दी। सब कुछ ठीक हो चुका था, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसकी कल्पना किसी ने भी नहीं की होगी। वहां के बॉर्डर पर तैनात सोल्जर्स को उनके अलावा किसी और के होने का एहसास होने लगा। बहुत सारी ऐसी चीज उनके साथ होने लगी जिस पर वो खुद यकीन नहीं कर पा रहे थे। कुछ सोल्जर्स का ये तक कहना था कि जब रात को पहरा देते टाइम उनकी आंख लग जाती थी तो हरभजन सिंह उन्हें थप्पड़ मार के जगाते थे और उन्हें सचेत करते थे। पहले तो इंडियन आर्मी के सीनियर्स ऑफिसर को ये बात बिल्कुल झूठ लग रही थी, लेकिन उन्हें इस बात का बिलीव तब हुआ जब चाइना से उन्हें मैसेज आता है कि आपका कोई जवान रात को घोड़े से बॉर्डर के काफी करीब आ जाता है, आप इस चीज को सुधार लीजिए क्योंकि ये बिल्कुल ठीक नहीं है। इसके बाद जब इंडियन आर्मी इस चीज को चेक करने के लिए बॉर्डर के पास पहुंचती है तो उन्हें घोड़े के पैरों के निशान दिखाई देते हैं, जिसके बाद ये वहम लगभग यकीन में बदल जाता है और ये मान लिया जाता है कि उनके अलावा भी कोई है जो दिखाई तो नहीं देता पर भारत माँ की सेवा के लिए उनके साथ बॉर्डर पर तैनात है। इसके अलावा हरभजन सिंह ने कई बार चीनी सेना के घुसपैठ की खबर किसी न किसी मीडियम से इंडियन आर्मी तक पहुंचाई है और कोई भी प्रॉब्लम अगर होने वाली होती थी तो उसका संकेत सोल्जर्स को दे देते थे। धीरे धीरे लोगों का बिलीव और स्ट्रांग होता गया और लोग उन्हें आर्मी का भगवान कहने लगे और 1982 में नौथौला के बंकर में ही उनका एक मंदिर बना दिया गया और उनके ज़रूरत का सारा सामान भी उसी मंदिर में रखा जाता है। और सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली बात तो ये थी कि जो जूते उस रूम में रखे जाते थे वो लगभग हर रोज गंदे हो जाते थे। तो ये पता चलने के बाद उस मंदिर को उस टाइम तक बंद रखा जाता था जब उनकी ड्यूटी का टाइम रहता था। और आज भी दूर दूर से लोग उस मंदिर के दर्शन के लिए आते हैं और आज हम उन्हें बाबा हरभजन सिंह के नाम से जानते हैं। और इन सब के अलावा जब भी कोई मीटिंग होती थी तो baba harbhajan singh के सम्मान के लिए एक कुर्सी खाली छोड़ दी जाती थी। और जैसे ही सोल्जर्स को उनके काबिलियत के हिसाब से प्रमोट किया जाता था, वैसे ही baba harbhajan singh का भी प्रमोशन किया जाता था। और जब 2006 में उन्हें रिटायर किया गया था तो वो कैप्टन बन चुके थे। फ्रेंड्स, मुझे पता है आज के एजुकेटेड सोसाइटी में ऐसे अंधविश्वास की कोई भी जगह नहीं है, लेकिन हम इन सोल्जर के राष्ट्र प्रेम को नज़रअंदाज भी नहीं कर सकते जो कि मौत के 38 साल बाद तक भी अपनी ड्यूटी निभाते रहे और देश की सेवा करते रहे।
हमें बड़े बड़े सेलिब्रिटी की कहानियों के बारे में बड़े ही उत्साह के साथ बताया जाता है और हर टीवी चैनल पर उनकी बात होती है, लेकिन आज बाबा हरभजन सिंह की ये अनबिलीवेबल real story मैं चाहता हूं देश के हर नागरिक तक पहुंचे और उन भाइयों को दिल से सैल्यूट जो लद्दाख जैसे बर्फीले इलाके पर भी तैनात खड़े हैं, सिर्फ इसलिए ताकि हम चैन से रह सकें। जय हिंद, जय भारत।